जय गुरुदेव। एक पारिवारिक व्यक्ति जो कि पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री के जीवन के कुछ संस्मरण मैं चाहूँगा आप लोगों के साथ इसका, इसको बांटना। 1950 और 1960 के दशक में सेंट कोलंबस स्कूल में यह एक समान सी परंपरा बनी हुई थी कि विद्यार्थी का रिपोर्ट कार्ड उसके माता पिता को ही स्कूल द्वारा निर्दिष्ट तिथि पर जाकर लेना होता था। मेरे पिताजी ने हमेशा इस परंपरा का पालन और सम्मान किया था और वह केंद्रीय मंत्रिमंडल में एक मंत्री होते हुए भी स्वयं जाकर क्लास टीचर से मेरा रिपोर्ट कार्ड लेते थे। उन्हें यह बात बहुत महत्वपूर्ण लगती थी। निसंदेह स्कूल के अधिकारियों द्वारा इसकी बहुत सराहना की जाती थी। मेरे क्लास टीचर मुझे एक आदर्श के रूप में उन विद्यार्थियों के सम्मुख प्रस्तुत करते थे, जिसके माता पिता अपने बच्चों का रिपोर्ट कार्ड लेने के लिए स्कूल जाने की भी जहमत नहीं उठाते थे। जून 1964 में मेरे पिताजी देश के प्रधानमंत्री बन गए। सितंबर में द्वितीय सत्र की परीक्षाएँ हुई और दशहरे से पहले शुरू होने वाले शरद अवकाश से पूर्व हमारा रिपोर्ट कार्ड तैयार था। बच्चों के माता पिता को परामर्श परामर्श दिया गया कि शरद अवकाश प्रारंभ होने से पूर्व ही वे अपने बच्चों के रिपोर्ट कार्ड आकर ले जाएँ। शास्त्री जी शास्त्री जी ने मुझसे कहा कि वह हर बार की तरह मेरा रिपोर्ट कार्ड लेने आएँगे और मेरे लिए यह एक समान बात थी। रिपोर्ट कार्ड वितरण करने के दिन वह स्कूल पहुँच गए। शास्त्री जी ने ड्राइवर को गाड़ी बाहर ही खड़ी करने का निर्देश दिया और स्वयं स्कूल के गेट पर ही उतर गए। उनके साथ कुछ कम सुरक्षाकर्मी थे। चौकीदार ने उनसे कहा भी कि वह गाड़ी स्कूल के अंदर खड़ी कर सकते हैं, लेकिन शास्त्री जी ने ऐसा करने से मना कर दिया। चौकीदार ने शास्त्री शास्त्री जी से कहा कि आखिरकार अब वह भारत के प्रधानमंत्री हैं और गाड़ी को अंदर तक ले जा सकते हैं। शास्त्री जी का उत्तर था कि वह स्कूल में भारत के प्रधानमंत्री की हैसियत से नहीं, बल्कि अनिल शास्त्री के पिता की हैसियत से आए हैं और उसके साथ भी अन्य अभिभावकों के समान ही व्यवहार किया जाना चाहिए। मेरी कक्षा ग्यारह बी प्रथम मंजिल पर थी और वह मेरे साथ सीढ़ियाँ तक चढ़कर कक्षा में पहुँचे। मेरे क्लास टीचर आदरणीय ब्रदर टाइनन उन्हें देखकर हैरान थे। उन्होंने बड़ी विनम्रता से कहा कि उन्हें स्वयं रिपोर्ट कार्ड लेने आने की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। इसके लिए वह किसी और को भी भेज सकते थे। शास्त्री जी ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया कि वह शुरू से ऐसा ही करते आए हैं और आइंदा भी ऐसा ही करते रहेंगे। ब्रदर टाइनन ने कहा कि अब तो वह प्रधानमंत्री है। शास्त्री जी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, ब्रदर टाइनन, प्रधानमंत्री बनकर मैं तो नहीं बदला, लेकिन लगता है कि आप अवश्य बदल गए हैं। बुद्धिसार में शास्त्री जी जब रिपोर्ट कार्ड लेने स्कूल गए तो इससे वह अपने बच्चों को यह संदेश देना चाहते थे कि उनके प्रधानमंत्री बनने का यह अर्थ नहीं था कि उन्होंने अपनी आधिकारिक गतिविधियों में व्यस्तता के चलते एक पिता की हैसियत से अपने जिम्मेदारियों को निभाना छोड़ दिया था। वह उन्हें आश्वस्त करना चाहते थे कि अपने काम के बोझ के बावजूद उनका पिता पहले की तरह ही उनके साथ खड़ा था और यह उनकी एक पारिवारिक ज़िम्मेदारी थी। उनके इस संकेत से बच्चे भी यह जानते थे कि उनकी शैक्षणिक प्रगति पर नज़र रखने वाला भी कोई है और इसीलिए वे अपनी पढ़ाई में गंभीरतापूर्वक जुटे रहते थे। देश के प्रधानमंत्री होते हुए भी उन्होंने हमेशा अपने आप को एक साधारण व्यक्ति की तरह ही समझा और मेरा रिपोर्ट कार्ड लेने के लिए स्कूल जाकर उन्होंने यह सिद्ध कर दिया कि वह किसी भी उस माता पिता से अलग नहीं थे जिसके बच्चे सेंट कोलंबस में पढ़ रहे थे। तो ऐसे थे हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी, जिनके अनगिनत किस्से ऐसे हैं जो आपको विश्वास नहीं हुआ कि एक प्रधानमंत्री ऐसा कर सकता है। मुझे याद है, एक समय की बात है, एक होटल में वो खाना खाने के लिए गए हुए थे। खाना के खाने के बाद वो स्वयं अपने हाथों से प्लेट को उठाकर धोने के लिए चल दिए। जो वहाँ पे बैरा होते हैं, उन्होंने कहा कि साहब आप ये क्या कर रहे हैं, मैं हूँ इसके लिए। लेकिन उन्होंने उनको मना कर दिया और स्वयं जाकर उस बर्तन को उस स्थान पर रखा जहाँ पे उसे रखना चाहिए था। तो ऐसे ऐसे बहुत अनेक उदाहरण हैं उनके जो अतुलनीय है, इनक्रेडिबल है। ऐसे शख्स को मेरा सलाम है और दुआ करता हूँ कि इस धरती पर ऐसे व्यक्ति का जन्म बार बार होता रहे ताकि हमारी भारतवर्ष की भूमि इससे गौरवान्वित या गौरव का अनुभव प्राप्त कर सकते हैं और हमारे युवा इससे कुछ सीख सकें। इनके संदेश पढ़ने योग्य हैं। मैं आग्रह करूँगा अपने युवाओं से कि लाल बहादुर शास्त्री जी एवं अन्य बड़े जो हमारे देश के संत महात्मा हुए या प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति जो भी हुए, अब्दुल कलाम साहब, ऐसे ऐसे महान विभूतियों के बारे में पढ़कर, उनकी जीवनी को पढ़कर आत्मसार करना चाहिए। इसी के साथ ये छोटा सा संदेश मेरा आप सबके लिए था। बहुत बहुत धन्यवाद।